दोस्तों, बिना संगर्ष के तो आज भी डाइमड बनता नहीं, जीवर में संगर्ष मेरे भी बहुत रहा है, पर आज संगर्षी बाते नहीं करेंगे, अच्छी बाते करेंगे क्योंकि मेरा मानना है, बुरा सोचने से दिल पे असर होता है और दिल पे असर होता है तो कि टारेक्ट सेलिंग बिना संगर्ष दुख आसू इनके बिना नहीं हो सकती तो दोस्तों शुरुवात में ही सबसे पहले सभी गुर्देव को प्रणाम दिल से कोटी-कोटी नमन मेरे माबाप मेरे परिवार का शिरवाद जो आज इस मुकाम पे पहुंचा हूं कंपनी एंड संजीब सरका बहुत-बहुत धन्यवाज इसकी बड़ी संस्थान मुझे मिली काम करने के लिए दोस्तों इस बिजनेस में मेरा आना एक टर्निंग पॉइंट से कम नहीं इस बिजनेस में आने से पहले दोस्तों मैं इस देश की टॉप त्री कमटियों में काम कर चुका हूं देनिक वासकर ग्रूप और सन नेटवर्क इसमें अंडी टीवी और एटफेम आते हैं उसमें मेरे काफी समय मेरा दिया हुआ है पैसे कमानी की सुरू से इच्छा रही मेरे पिता जी मुझे पढ़ाने में लगे रहते ते और मैं खुरपात करने में लगा रहता था तो पै 2012 से नौकरी की शुरूआत करी दोस्त तो 2018 तक मीडिया सेक्टर में दोस्त उस लेवल तक पहुंचा जिस लेवल पर पहुंचने की लोगों को बीस बीस साल लग जाते हैं इतने कमाने कि मैंने जरिया अपने आप रखे हुए थे कि दोस्त ऐसा कोई साल नहीं होता था जिसम अच्छा नौकरी अच्छा सरकल सब कुछ मैं इस बिजनेस में भी लाया गया वो भी एक बहुत बड़ी कहानी तुमर शॉट में जुरू बताना चाहूंगा कि जब भी मैं बनारा से आता था आपने परिवार से मिलने के लिए आता था ओली दीवाली में तो एक साइक सक्स जो मुझे हर बार प्लैन दिखाता था हर बार मैं दो दिन के लिए आऊ तो भी प्लैन दिखाता था दो घंटे के लिए आऊ तो भी प्लैन दिखाया करते थे पर मैंने कभी नहीं माना क्योंकि दोस्त उन्होंने मुझे दिखाया क्या वही गाड़ी वही लाइफस्काइल वही घर जो मेरे पास पहले से था अचानक से मेरी मुलाकात 28 जनवरी राजा पहले जैपूर में कमपणी के M.D. सर से होती है 20 मिनिट की मीटिंग 20 मिनिट की मीटिंग के अंदर 7 साल का पूरा करियर उन ने मेरे पेपर में उतार दिया था और एक ही चीज बोली थी कि दोस्त 34 साल 34 साल तेरे पिता ने भी नौकरी की है उनके पास पेंशन का सहारा था तो 24 साल और नौकरी कर लेगा क्या सहारा मिलेगा कितना बचा लेगा और कितना आगे भवीशी के लिए रख लेगा दोसो बाते 20 मिर्ट की मेरे दिमाग में ऐसी गुमी कि उसके बाद ना तो नौकरी करने का मन किया न कुछ और एक दो हफते बाद दुबारा मैं कमपनी M.D. से मिलता हूँ और वापस बोलता हूँ कि सर कैसे करना है क्या करना है मुझे बस इतना बता दो कि इस बिजनेस में मैं सफल हो पाऊंगा की नहीं हो पाऊंगा मुझे विश्वास दिला दो कि इस बिजनेस में मेरे जैसा इनसान भी टिक के काम कर पाएगा की नहीं कर पाएगा दोस्त बोलते हैं कि फॉलॉप के अंदर बहुत बड़ी शक्ति होती है एक ऐसा इंसान था जो कंटीनिव मेरे पीछे फॉलॉप पर फॉलॉप पर करता रहा और जब तक मैंने जॉइन नहीं कर लिया तब तक उनका फॉलॉप खतम नहीं वा दोस्त जाना चाहते कौन है जान आकिर में जब कंपनी के मिलता हूं मुलाकात मेरी होती है और सिर्फ एक चीज जब कूसता हूं कि सर हा या ना में जवाब दे दीजे कि मैं सक्सेस हो पाऊंगा के नहीं हो पाऊंगा उनके एक ही शब्द से बेटा बनारस में जा दसका गर्म टेनिंग चल रही है उसको बनारस में ट्रेनिंग करने आता हूं दोस्त वह तीन दिन की ट्रेनिंग मेरे लिए तर्रिंग पॉइंट होता है वहीं से मेरी जीवन में नवकरी अटी और इस बिजनेस की शुरुवात हुई वो तीन दिन के अंदर मुझे इतना तो समझ में आगे के दोस्त आज तक तुने सेल्सी किया है बेचना तुझे आता है टीम वनाना तुझे आता है लोगों से मुलाकात करना तुझे आता है ये काम भी तु कर लेगा ये काम भी तु कर लेगा पर कितनी दूर तर जाएगा यह नहीं पता था दोस्तों वहाँ मेरी एक ऐसे सक्स मुलाकात होती है पहली बार जिनको आज तक अपने दिल में बैठा के रखा उस दिन से आज तक यह सूच के काम किया कि दोस्त अगर गिरा अगर गिरा तो वो हाथ मेरे पीछे खड़ा हुआ है अगर कही कुए में किरने की बात भी हुई ना तो इंसान मुझे बाहर निकाल के ला देगा जानना चाहते हैं कौन है जानना चाहते हैं दोस्त इस इंडस्ट्री के यंगेस यंगेस नेटवोकर से बात कराने जा रहा हो आपकी तालियां की जोर से होने चें हमारे कंप्पनी के सभसे स्मार्टेस्ट लीडर अमेर कुमार तुभे सर के लिए जोर दर तालिया होनेचे दोस्तों जोर दर बहुत बहुत धन्यवाद गुर्दें जो इस बिजनेस में मुझे छहलने के लिए सुरुवादी दौर में खूब परिशानी हुई खूब परिशानी हुई पर सभी गुरुलेविलों का अश्रिवाद रहा बिजनेस तेजी से आगे बढ़ा बहुत आगे बढ़ा और सबसे अच्छी बात इस बिजनेस की दोस्त बताना चाहूँगा आप लोग को कि इस बिजनेस ने मुझे मुझे लाइफ स्टाइल सिखाई इस बिजनेस ने मुझे जीवन जीने का तरीका सिखाया इस बिजनेस ने मुझे अपने पैसे को कैसे इस्तमाल करना हो सिखाया मैं मेरे सभी गुरुजी लोग का तहे जिल से धन्यवाद देना चाहूँगा क्यों गुरू दूनते हैं मैंने दोस्त धुनाया दोस्त आरित्य सर की बात करूं बहुत बहुत धन्यवाद गुरू जी एक दोस्त से भी बढ़कर उन्हें ने मेरा साथ दिया उनकी कई सारी चीजें जो मैंने मेरे लाइफ में अंदर अपने लिये ली और कई सारी चीजें सरने मे बड़ा सा बिजनेस जब आगे बड़ा एक और बड़े भाई का रूप मुझे मिला यहां पे जिनों ने पल पल मुझे समाला पल पल मुझे उठाया क्या गलत है क्या सही है क्योंकि दोस्त नेटवर्किंग कभी जानता नहीं था नेटवर्णगी का एन नहीं पता था डायर स इसे इंसान थे जिन्होंने बार-बार मुझे सही किया बार-बार मुझे सही किया वह इंस्तख्स और कोई मिस्टर ग्यान देश रमाजी थे गुरुजी के एक जोड़नार डाले होने चाहें दोस्तों तैंक्यू गूर्देव यहां से कार्वा दोस्त मेरा शुरू होता है खूप ऐसे कमाएं खूप ऐसे कमाएं और सब्सेवड़ी बात आज तक 40 महीने के अंदर आज तक मेरा चेक जीरो नहीं हुआ आज तक मेरे टीम में टूटी और आज तक पहले ऐसे व्यक्ति हो जो नेट्वाकिंग में इसलीपेट में 36 महिने एंदर दोस्त लोग दसव में बने आठ साल में आपने कई सालों का इतिहास लिग के लेके आय थे कई कंपनीयों से आय थे टाय दोस्त ये फ्रेशर जिसको डिना ही पता था नेटवरकिंग का अन नाहीं पता था तो मैने बाद यहां पड़ी मंड़ा ओगा दो महिने इंकम नहीं बताओं गाओंमस के मेरे उसे बड़े बड़े इंकम लोगे बैठे वे हैं पांथ्ष Mayor का 451 स inflation आज जाती हैं सपने बहुत बढ़ेस जीवन में मेरे आज तक सारे सपनों को मैं निमक पूरा किया हैं बले वो सपने में दे còn回去 हो nor एनगे मेरे अंदर आगर मैं भाल होandır मुझे च vaccination तुम तो मुझे चाहिए दोस्त और अर secure पिजेश ने वुसा में को पूरा करने मेरा बहुत सा मेरा बहुत सारी यात्राये की यरृ पांचा κάνे एक अच्छी lifestyle जी रहे हैं वसकी सप्ना दोस्ति इस बिसने इस बैचा में आज तक हर काम रिक अषब टाइम पही आणें कर आद्प आनगे वि कोättके एकलो लोग आगे बढ़ाएंगे और दोस्त सबसे वड़ी बात सबसे वड़ी बात आज तक अगर इस बिजनेस मेरी रफ़तार इतनी तेज रही है तो उसके पीछे मेरी प्यारी सी टीम का हाथ है आप लोग अपने लेक जोड़ा ताली बजा लेना इश्वर की कृपा और अप्लाइन लोगों का आशिरवाद है कि आज विने सिंग के पास में एतनी बड़ी पावर है कि इतने सारे लोग इतने सक्सेस्टू लोग इतने महंती लोग आज मेरे साथ काम करते हैं दोस्त वे विने सिंग कुछ नहीं ता इस बिजनेस में सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का प्यार और आप लोगों का सईयोग रहा जो यहां तो पहुंचाओ आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत-धन्यवाद दोस्तों समय कम है बोलना बहुत कुछ है पर एक चीज जरू बोलना चाहूंगा इस बिजनेस में जैसे ओम्रकासर बोलते हैं इस बिजनेस में कोई यह नहीं पूछता कि MBA करके आया है यह MBS करके आया है कोई कुछ नहीं पूछता इस बिजने से बस एक चीज पूछी जाती है कि दोस्त क्या तू कर सकता है मेरे बाइक के पीछे बैठ सकता है अपने लोगों से मिलवा सकता है ये पूछा जाता है दोस्त और यही करना ही है यही करना है मैंने भी किया और आप लोगों को भी करना हो दोस्त